Hi friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे pitha recipe. आज मैं 5 तरीके का बताऊंगी और बिल्कुल डिफरेंट होगा। आप इसको वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, फुल वीडियो देखिएगा। और अगर आपको मेरे पीठा की रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और जितना हो सके शेयर कीजिएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बनाते हैं रुमाली पिट्ठा। उसके लिए मैंने ले लिया है पैन, गैस पे रख दिया है और हाफ टी स्पून घी डालेंगे। और घी गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे आलमंड्स यानी बादाम। तो आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। आप इसमें डाल देंगे काजू और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने से टेस्ट बढ़ जाता है तो उसको थोड़ा सा भून लेंगे और उसके बाद इसको ठंडा करके पाउडर करेंगे। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ। अब थोड़ा सा मैं क्या उसी घी में डाल भून लेती हूँ कोकोनट पाउडर। तो भूनने से उसका टेस्ट बढ़ जाता है, इसलिए मैं इसको कोकोनट पाउडर को भी भून लेती हूँ। तो देखिए भून चुका, अब इसको भी निकाल करके अलग बोल में रख लेते हैं। अब मैंने एक बर्तन ले लिया, उसमें 1 कप पानी डालेंगे और इसको गैस पे मैंने गर्म करने के लिए रख दिया और उसमें 4 टेबल स्पून शुगर डालेंगे। आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, बस इसको घुलने तक इसको गर्म करना है, ज़्यादा इसको चाशनी नहीं बनाना है, बस घुल जाए उसके बाद इसका गैस बंद कर देना है। तो देखिए मैंने बंद कर दिया। अब एक बर्तन लिया, उसमें 2 कप राइस फ्लोर लेंगे यानी चावल का आटा। अब मार्केट से भी ले सकते हैं या चावल का आटा घर में भी बना सकते हैं। उसको धो करके थोड़ा सा उसको सुखा लीजिए, उसके बाद उसको ग्राइंड कर सकते हैं मिक्सी में, तो आपका चावल का आटा बन के तैयार हो जाएगा। तो देखिए मैंने चावल का आटा 2 कप लिया है और उसी गरम गरम पानी को, जो चीनी वाला पानी है ना, उसको डाल करके इसका आटा बना लेंगे। तो जब भी राइस का आटा बनाएं, राइस फ्लोर का, तो आप गर्म पानी डालिए तो ज़्यादा तो चावल का आटा का डो अच्छा तैयार होगा। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी दे करके इसको गूँथ लिया है। अब इसको गूँथ करके अच्छे से गूँथ लीजिए, उसके बाद इसको कवर करके रख दीजिए। तब तक इसका फिलिंग बना लेते हैं। तो मैंने हाफ कप लिया है मावा। अगर आपका मावा बाहर का है तो उसको थोड़ा सा भून लीजिए, लेकिन मेरा मावा जो है घर का है तो इसमें मैं बिना भुने बना रही हूँ। तो 1.5 चम्मच मैंने चीनी डाल दिया है। अब अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। और इस ड्राई फ्रूट्स पाउडर है जो कि मैंने बनाया था ना, जो भुना था पाउडर आलमंड्स और कैशनट का यानी काजू और बादाम का, उसी का है। और जो नारियल का पाउडर लिया था उसको भी मैं 1 चम्मच डाल देती हूँ। तो ये टोटली ऑप्शनल है, अगर डालना चाहते हैं तो डालिए, लेकिन इससे टेस्ट अच्छा रहता है। तो इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ। दूसरे बॉल में मैं इसको ट्रांसफ़र कर ली क्योंकि छोटा बॉल था। अब मैंने मिक्स कर लिया, अब इसको अलग रखेंगे। अब रुमाली पिट्ठा के लिए मैं स्टीमर तैयार कर लेती हूँ। तो मैंने क्या किया, एक बर्तन ले लिया, उसमें पानी डाल दिया और उसके ऊपर कपड़ा बांध दिया है और इसको गर्म होने देंगे और इसको कवर कर देंगे जब तक ये स्टीम पूरा आने नहीं लगे। तो जब स्टीम आ जाएगा तो उस पिट्ठा डालेंगे। तो तब तक मैं पिट्ठा बना लेती हूँ। तो मैंने आटा और मावा ले लिया और थोड़ा सा सूखा आटा लिया है, लेकिन मेरा आटा बहुत ही अच्छा तैयार हुआ। अगर आपका हाथ में चिपक रहा हो तो थोड़ा सा आप सूखा आटा ले सकते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा सा पेड़ा ले लिया है, उसका लोई ले लिया है और उसको इस तरह से कटोरी नुमा बना करके और उसको तैयार कर लेंगे। और उसके बाद इसमें फिलिंग डालेंगे। तो मैंने जो मावा का बनाया है ना फिलिंग, उसको डालेंगे। तो देखिए इस तरह से लड्डू जैसा बना लेंगे और उसको कवर करके और इसको इस तरह से पेड़ा जैसा बना लेंगे और इसको अलग रखेंगे। तो देखिए एक पिट्ठा तैयार हो चुका है। अब इसको प्लेट में रखेंगे और सेम तरीके से मैं और बना लेती हूँ सारे पिट्ठे को। तो एक और मैं दिखा देती हूँ ताकि आपको दिक्कत नहीं हो बनाने में। तो इसको मैंने लोई को कटोरी नुमा कर लेती हूँ और उसको फिर फिलिंग को डाल करके फिर से इसको कवर कर देंगे और इसको इस तरह से फोल्ड करके इसको गोल बना लेंगे। तो देखिए ये दूसरा तैयार हो चुका है। तो सेम तरीके से मैं सारा को बना करके रख लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने 6 पिट्ठा तैयार किया है और उसको बाकी बच्चे बाद में बनाऊंगी। तो मैंने स्टीमर मेरा तैयार हो चुका है, तो मैं इसका ढक्कन हटा करके दिखाती हूँ। तो देखिए अब स्टीम आना शुरू हो चुका है। तो इसके ऊपर रख करके इसको पकाएंगे। आप स्टीमर में भी इसको बना सकते हैं। तो लेकिन रुमाली पिट्ठा मैं बना रही हूँ तो इसलिए मैं इसको इस तरह से बनाई हूँ। तो 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो देखिए 12 मिनट हो चुका है और ये बिल्कुल अच्छे से पिट्ठा पक चुका है। अब इसको निकालेंगे और जो बाकी बचे हैं पिट्ठा उसको सेम तरीके से बना लेंगे। तो मैं इसको निकाल करके प्लेट में रख लेती हूँ। तो बिल्कुल ये खाने के लिए तैयार है। इसको आप एक बार बना लीजिए और 2-3 दिन तक खा सकते हैं बिना फ्रिज में रखे हुए ही। अब इसको मैं तोड़ करके दिखाती हूँ कि कितना अच्छा ये फिलिंग भरा हुआ और कितना अच्छा बना है। तो देखिए फ्रेंड्स, पूरा फिलिंग भरा हुआ और कितना अच्छा बना है। तो आप इसको एक बार बना लीजिए और 2-3 दिन तक आप खा सकते हैं बिना फ्रिज में रखे हुए ही। अब बनाएंगे आलू पिट्ठा। उसके लिए मैंने कढ़ाई रख लिया है गैस पे और उसमें 1 टेबल स्पून यानी 1 टेबल स्पून तेल डालेंगे। आप कोई भी कुकिंग ऑयल डालिए और उसमें हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे और थोड़ा सा मैं हींग डाल देती हूँ 2 पिंच, और एक छोटा प्याज कट करके मैंने डाला है और इसको भून लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा मैं ग्रीन चिल्ली डाल देती हूँ 2-3 कट करके। आप अपने अनुसार डालिए, जितना तीखा खाना चाहते हैं आप उतना डाल सकते हैं। आप इसमें रेड चिल्ली पाउडर भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा मैं नमक डाल देती हूँ हाफ टी स्पून के बराबर और इसको थोड़ा भून लेंगे। अब इसमें 3-4 लहसुन कट कर कर मैंने डाला है और उसको भी थोड़ा सा भून लेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स ये। इस तरह का जब एक बार पिट्ठा बना लेंगे ना तो आप 2-3 दिन तक खा सकते हैं। इसको लंच में या ब्रेकफास्ट में कभी भी खा सकते हैं। तो देखिए मैंने 3-4 आलू को बॉईल करके उसको मैश करके लिया है और इसको भून करके तैयार कर लेंगे इसका फिलिंग। और अपने टेस्ट के अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दीजिए और इसको थोड़ा सा हल्दी, अगर हल्दी पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें बिना हल्दी का भी बना सकते हैं, लेकिन इसमें डालने से थोड़ा सा कलरफुल अच्छा लगता है। और तो इसको मैं भून लेती हूँ और थोड़ा सा भूनने के बाद कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे और इसको भून लेंगे। अगर इसमें मसाला डालना चाहते हैं कुछ तो आप इसमें मसाला भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा गरम मसाला 1/4 टी स्पून के बराबर और रेड चिली पाउडर 1/4 टीस्पून और उसको भून लेंगे। बस ये फिलिंग तैयार हो चुका है। अब इसको अलग बोल में निकाल करके ठंडा होने देंगे। और मैंने सेम तरीके से यानी बिना चाशनी का गर्म पानी में आटा को, राइस का आटा को तैयार कर लिया है गूँथ करके डो। और उसका एक पेड़ा लेकर के कटोरी नुमा बना करके उसका फिलिंग भर करके सेम तरीके से जैसे पहले बनाने बताया था ना बनाना, उस सेम तरीके से बना लेंगे और उसको अलग प्लेट में रखेंगे। तो मैं सेम तरीके से मैं और बना लेती हूँ। देखिए यहाँ पे मैंने बना लिया और स्टीमर तैयार किया। अब मैं कपड़े पे नहीं बनाऊँगी, अब मैं स्टीम करके इसको बनाऊँगी। तो नीचे स्टैंड रख दीजिए और उसके ऊपर प्लेट रख करके इसको स्टीम कर सकते हैं। तो मैंने रख दिया और 10 से 12 मिनट के लिए इसको स्टीम होने देंगे। तो देखिए 12 मिनट हो चुका है। अब इसको निकाल करके मैं प्लेट में रख लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने निकाल लिया। अब इसको ठंडा करके खा सकते हैं। तो मैं इसको कट करके दिखा देती हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे तोड़ करके भी देख सकते हैं। तो मैं कट करके दिखाती हूँ उसको कैसा पिट्ठा तैयार हो चुका है। आप देखिए कितना अच्छा पिट्ठा बना है। तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं या चटनी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन बिना चटनी का भी बहुत ही अच्छा लगता है। अब मैं पालक पनीर पिट्ठा बनाना बताती हूँ। तो उसके लिए मैंने 4 लहसुन ले लिया है, हाफ टी स्पून जीरा और 6 से 8 काली मिर्च, एक छोटा सा प्याज और थोड़ा सा मैंने अदरक लिया और उसको ग्राइंड कर लेंगे, यानी उसका पेस्ट बना लेंगे। और इधर मैंने कढ़ाई रख दिया गैस पे और 1 टीस्पून तेल डाल दिया है और उसमें हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे। और उसके बाद इसमें जो लिया था मसाला उसका पेस्ट बना करके इसको डाल देंगे और उसको भूनेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको भूनेंगे। अब इसमें डालेंगे ग्रीन चिल्ली 1 से 2 कट करके, अपने टेस्ट के अनुसार डालिए, जितना तीखा खाना चाहते हैं उतना आप डाल सकते हैं, तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ और हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून के बराबर और इसको भून लेंगे। देखिए भून चुका है। अब इसमें पनीर ले लिया है मैंने 100 ग्राम और उसको छोटे छोटे क्यूब में कट कर लिया है और इसको डाल करके इसको भूनेंगे और इसको थोड़ा सा भूनते हुए मैश करते जाएंगे ताकि फिलिंग जब भरे ना तो टूटे नहीं। तो थोड़ा मैं इसको मैश करते जा रही हूँ और इसको देखिए मैंने भून लिया। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके पकने देंगे और उसके बाद इसमें आप अगर रेड चिली पाउडर डालना चाहते हैं या गरम मसाला डालना चाहते हैं तो उसको भी डाल देंगे। तो मैं थोड़ा सा गरम मसाला डाल देती हूँ 2 पिंच और इसको भून लेंगे। तो देखिए इसका फिलिंग तैयार हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा सुखा लेंगे क्योंकि इसमें लिक्विड है तो इसको फिलिंग करने में थोड़ा दिक्कत होगा। अब ये इसमें क्या किया मैंने, थोड़ा सा कोरिएंडर लीफ डाल दिया है और इसको भून करके तैयार कर लेंगे और इसको अलग बोल में निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। तब तक इसका डो तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने चावल का आटा ले लिया है 1 कप और उसमें थोड़ा सा नमक डाल करके इसको मिला लिया है। और अब इसमें डाल देंगे पालक प्यूरी। तो पालक प्यूरी को मैंने तैयार किया है उबाल करके पानी में, उबालता हुआ पानी में इसको डाल करके बिना ढके इसको 1 मिनट के लिए उबाल करके निकाल लिया और उसको ग्राइंड कर लिया ठंडा करके। तो बिना ढके अगर बनाएंगे तो आपका कलर बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए इसको डाल करके मैंने डो तैयार कर लिया है। अब इसको अलग बोल में रखेंगे और इसका पिट्ठा तैयार करते हैं। तो मैंने फिलिंग को भी रख लिया है और इसका छोटा छोटा लोई तैयार करके कटोरी जैसा इसको बना लेंगे और इसका फिलिंग भर करके पनीर का पालक पनीर पिट्ठा तैयार कर लेंगे। तो मैं इस तरह से एक चम्मच डाल देती हूँ और उसको बंद कर लेंगे और उसको जैसे पहले बताया ना दोनों सेम तरीके से उसका भी बना लेंगे। और इसका मैं दूसरा डिज़ाइन भी बनाना बताती हूँ, तो आप इसको गुजिया जैसा भी बना सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर बना है फ्रेंड्स, आया है। तो आप खाने में तो टेस्टी है ही और पौष्टिक भी है। तो मैं दूसरा बनाना बताती हूँ, तो जो दूसरे डिज़ाइन में है, तो इस तरह से भर करके आप इसको इस तरह से मोदक जैसा भी बना सकते हैं। तो आप कोई भी तरीके से भी इसको कोई भी डिज़ाइन में बना सकते हैं। तो मैं दूसरा भी बना करके तैयार कर लिया है। तो सेम तरीके से मैं बना लेती हूँ और सबको। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको तैयार कर लिया। अब इसको स्टीम करेंगे। तो या तो आप स्टीम कीजिए या तो उसको पानी में उबाल करके भी बना सकते हैं। तो मैं इसको स्टीम कर लेती हूँ। तो इसको स्टीमर पे रख करके 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम कर लिया। अब इसको ढक्कन निकाल करके इसको प्लेट में रख लेंगे और ठंडा करके खाएंगे चटनी के साथ, या वैसे भी खा सकते हैं। अब मैं बीट रूट पिट्ठा बनाना बताती हूँ। तो इसके लिए मैंने 1 कप राइस फ्लोर ले लिया, यानी चावल का आटा, और उसमें हाफ बीट रूट को छील करके ग्राइंड कर लिया पानी के साथ और उसको गर्म कर लिया है। जो पालक का प्यूरी मैंने तैयार किया था फ्रेंड्स, वो भी गर्म था और चावल का आटा में डालने के पहले उसको गर्म ही रखा था और उसको मिलाकर बनाया था। तो इसको भी गर्म करके ही डाला है और उसको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा कलर बना है फ्रेंड्स, आया है कितना अच्छा कलर। और ये हेल्दी तो है ही और बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा। तो आप इसको डो बना करके इसको बोल में रख लिया है मैंने और ले लिया है इसमें मावा। तो आप कुछ भी भर सकते हैं, आप आलू का फिलिंग भी बना सकते हैं, इसमें भर सकते हैं, या पनीर भी भर सकते हैं। मैं इसमें मावा का फिलिंग भर रही हूँ और इसको ले करके थोड़ा सा हाथ से मसाल करके इसको डो लोई को थोड़ा मिला लीजिए, उसके बाद इसका फिलिंग भरिए। तो मैंने लोई को थोड़ा सा मसल लिया और उसके बाद इसको कटोरी जैसा बना करके तैयार कर लेते हैं। अब इसके बाद इसका मावा का फिलिंग भर लेंगे। आप इसमें केवल ड्राई फ्रूट्स को भी डाल करके भर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से इसको भर करके तैयार कर लेंगे। जैसे पहले बनाना बताया था ना, उस सेम तरीके से आप जैसे बोला ना आपको कि गुजिया जैसा भी डिज़ाइन बना सकते हैं या कोई भी आपको डिज़ाइन आपको पसंद हो तो आप उसको तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मैंने एक बना लिया है और इसको मैं अब लंबा सा एक पिट्ठा बनाना बताती हूँ। तो इसको इस तरह से लंबा कर लिया है और उसके बीच में फिलिंग भर लेंगे और उसको बंद कर देंगे। तो देखिए ये हो चुका है दूसरा पिट्ठा तैयार। उसको बना करके रख लेते हैं और सेम तरीके से मैं और सब पिट्ठा तैयार कर लेती हूँ और उसके बाद इसको स्टीम करेंगे। तो आप या तो इस स्टीम कीजिए या तो पानी में डाल करके इसको उबाल करके भी बना सकते हैं। अब इसको स्टीम करेंगे तो उसके लिए मैंने स्टीम का प्लेट ले लिया है और उसमें तेल लगा लिया और उसके ऊपर पिट्ठा को रख करके स्टीम करेंगे। तो देखिए मैंने कुकर में नीचे पानी रख दिया था, तो पहले भी बताया है, और उसके ऊपर स्टैंड रख करके और इसको प्लेट को रख देंगे और इसको 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम होने देंगे।
तो 12 मिनट हो चुका है फ्रेंड्स। अब इसका ढक्कन हटा करके इसको निकाल लेंगे और इसको ठंडा करके मैंने प्लेट में रख लिया है। आप इसको खा सकते हैं। तो मैं बताती हूँ अब दूसरा अलसी पिट्ठा। तो मैंने 1 कप ले लिया है चावल का आटा और उसमें 2 पिंच डाल दिया हल्दी पाउडर। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो आप छोड़ भी सकते हैं। और उसमें गर्म पानी डाल करके इसका डो तैयार कर लेंगे। तो अगर थोड़ा सा हल्दी कम लग रहा है तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने 1 पिंच और डाल दिया है और उसको मिक्स करके इसका डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये डो बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसको अलग बोल में रख लेंगे और इसका फिलिंग बना करके तैयार करेंगे। तो मैंने इधर अलसी का यानी तीसी जो है उसको रोस्ट करके ग्राइंड कर लिया है गुड़ डाल करके। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स का जो पाउडर तैयार किया था ना उसको 1 चम्मच डालेंगे और कोकोनट पाउडर यानी नारियल पाउडर डाल देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर डालना नहीं चाहते तो आप इसको नहीं भी डाल सकते हैं। तो मैं इसको क्या करती हूँ, मिला लेती हूँ और मिक्स करके इसको रख लेंगे। अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा ड्राई है तो आप 1 चम्मच इसमें पानी भी डाल सकते हैं। तो मैं इसको ऐसे ही बना करके तैयार कर लेती हूँ बिना पानी का। और इसको अब फिलिंग भरेंगे तो क्या करते हैं, इसका आटा का एक पेड़ा ले लेते हैं और इसको कटोरी जैसा बना करके तैयार कर लेते हैं। और उसके बाद इसको इसमें फिलिंग डालेंगे और इसको बंद करके पिट्ठा को तैयार कर लेंगे। तो मैंने डाल दिया और उसको बंद कर लेते हैं। तो मैं इसका पिट्ठा तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से दबाते हुए इसको भर करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए एक पिट्ठा तैयार हो चुका है। तो अब मैं प्लेट में रख लेती हूँ और सेम तरीके से सारे पिट्ठा को तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए मैंने तैयार करके स्टीमर में डाल करके इसको स्टीम होने देंगे 10 से 12 मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स 12 मिनट के बाद कितना अच्छा कलर आया है, आप देख सकते हैं। देखने से ही कितना अच्छा लग रहा है, तो खाने में कितना अच्छा होगा। तो मैंने थोड़ा ठंडा होने के बाद प्लेट में निकाल लिया है। अब इसको कट करके दिखाती हूँ, आप तोड़ करके भी इसको खा सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा ये पिट्ठा तैयार हुआ है। तो अगर आपको सारे pitha का रेसिपी अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स, और जितना हो सके शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thanks for watching.